अज हम प्रूब करें कि the product of a rational number and an irrational number comes out to be an irrational number ठीक है कि अगर हम एक rational number को irrational number से इंट्व परते तो हमारा irrational number आता है जो हमारा आंचरा आता है तो इसको contradiction से प्रूप करेंगे उसका मतलब हम इसको माल लेते है कि जो हमारे इंट्व आ रहा है रहा है रहा है रहा है ठीक है फिर हम देखने कि हमारी का दिखाती है ठीक है तो अब देखो पहले नंबर हमार के rational number है तो हम इसको p upon q की फॉर्म में लिख सकते है वेर p on q के र integer से ठीक है तो आपको अपने math के class से प्ताय हुआ कि हम rational number को p upon q के फॉर्म में लिख सकते है ठीक है इसको इंट्व करेंगे rational number से अब rational number को मैं x माल लेता हूं ठीक है x equal to q अब हमने इसको मान रखा है कि यह इनका product rational number है तो rational number को अगेर हम p upon q के formula लिख सकते हैं बर इस बार हमने p or q लिख दिये हैं तो हम कोई दूसरी integers लिखने पढ़ेंगे let m upon n लिख देते हैं where m and nr यहां यह भी क्या integers है ठीक है अब अब इसको यहां ले आते q को और p को ób यहां加ी और जारी सब्समें देखो अब इसको दिखो m हमारा वह था integer था q यहां एक इंटेजर होगा ठीक है अप्रक्त की अटेजर अंपर हमारा और वह था आ यह सब्लाएंगें अटेजर होगा ठीक है थ vot यहसा अटेगे यहां हमरा सब्स अटेजर अगा तो मल्सारा इ कि अंगे तो मैं आझिम किया था कि इंदिग परोड़क थे बलिया है वह जन्हीं उति पर्दक थो उतिर भी नहीं है तुछ इसंह खोलता है था कि रहन वाक थैक है था हम नहीं आपको आपको हिर प्रियों सिरसन के गए कि यह एराइस नम्र नहीं होगा करके वो क्या होगा इराइस नम्र होगा इंटर प्रड़क्ट थैंक्यू गाइज and you can subscribe to my channel if you want I will I will keep making this type of interesting video in the future also bye